हलो एवरीबडी इस दिग्राश सिंग राजपूत वेलकम तु मेगनेट बीन्स इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दि कोस्टल प्लेंस के बारे में क्यों पढ़ेंगे सर क्यूंकि अभी तक हमने चार मेजर फिज़ोग्राफिक डिविजन पर चुके हैं, यह पाच्वा मेजर फिज़ोग्राफिक डिविजन है, जिसका नाम है coastal plains, ठीक है? बोलो हाँ, अब देखो, आप बोलो कि सर एक doubt आया, लेकिन क्या, डाउट आया? कि planes तो हम पढ़ चुके हैं तो वो कौन से planes पढ़े थे हमने थोड़ा गजनीपन से भाहर आओ और ये सोचो कि वो northern planes पढ़े थे हमने अब हम coastal plane पढ़ने वाले हैं तो ये देखो ये इंडिया है ठीक है अब ये coastal line है हमारी मतलब क्या है समुद्र का तट है ना ये इस तरफ क्या है समुद्र है पानी पानी है अब इस तरफ भी पानी पानी है और वो northern plane हमने यहाँ पढ़ा था अब ये यहाँ पे plane-like structure है मतलब सपाट एकदम जमीन है beaches मिलेंगे ठीक है तो ये भी यहाँ पे plane है लेकिन ये coastal plane है मतलब coast से जुड़ा हुआ इसके अलग आपको यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे आपको geological activities देखने को मिलेगी ठीक है जिस तरह से ये बना है वो सब कुछ अलग है तो वही देखेंगे हम यहाँ पे क्या कि on the basis of location and active geomorphological processes मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है geography में geography के हिसाब से अगर देखा जाए तो geomorphological process क्या हो रही है यहाँ पे क्या बन रहा है क्या तूट रहा है उन साइर चीजों के हिसाब से हम दो तरह के coastal plane हैं यहाँ पिर कह सकते हैं कि इंडिया में जितना भी coastal plane है it can be divided into two broad categories what are those two broad categories western coastal plane and eastern coastal plane west और east ठीके तो अब यहाँ पे धियान रखना क्या है इधर देखो जड़े यहाँ धियान दो क्या कि यह वाला जो पूरा area है ठीके इसको ऐसे भी लेलो चलो तो यह western coastal plane हो गया यह वाला जो पूरा area है यह eastern coastal plane हो गया कोई doubt, कोई confusion ठीके प्रिंसर कड़ाय लोगे तो यह नहीं होना चाहिए अब इस तरह से क्या है आपको यह दोनों coastal plane मिल गए clear? अब आज़ा पीछे आते हैं गया थोड़ा सा और तो यह western coastal plane है western coastal plane को अब comprehensively हम डिसकस करते हैं यह रहा western coastal plane जैसे ठीके इसे पढ़ते हैं इसे समझते हैं तो it's an example of submerged coastal plane submerged coastal plane का एक example है क्यों कैसे? तो आपको यहाँ एक चीज़ बताता हो में कि यहाँ पे क्या है? depth जादा है किस चीज़ की depth जादा है? समुदर की गहरा ही जादा है कुद होगे न तो जादा डूब होगे आप यहाँ पे compared to easteral question plane तो इस sense में क्या है कि यहाँ पे मतलब यहाँ पे क्या है? गहरा ही जादा है यह submerged है, डूबा हुआ है अब जब डूबा हुआ है तो यहाँ पे फाइदा क्या होता है? because of this submergence it is a narrow belt and provides natural condition for the development of ports and harbors harbors और ports के लिए develop करने के लिए एक natural condition मिल जाती है for example, देखो क्या है कि एक landmass है मान लो, ठीक है यह जमीन का हिस्सा है ठीक और यह इधर पूरा पानी है यह पूरा पानी है यह पूरा पानी है और यह यहाँ पे ऐसी जमीन ही है यहाँ पे पूर्ट बनाना मतलब शिप के लिए आपको क्या बना रहता है आपने क्या कर दिया एक पूर्ट बनाले इक harbors आपको आपकी नाव जो भी है, ठीक है तो वो आराम से आ सकती है तो यहाँ पे क्या है क्या है यहाँ पे गहरा ही जजादा है पानी की तो पानी दिखती बात है आपने कभी नाओ में बैठे होंगे तो आपने अब्सर्फ किया गए क्या कि यहां सूखी जगा यह वहां पर नाओ चल रही है नाओ कहां चलेगी जहां पानी रहेगा तो थोड़ा पानी रहना चाहिए ठीक है एक दम शेलो वाटर में और कोचिन पोट तो यह सारे पोट जो है तो लाइन सापको सारे पोट भी यहां पर बहुत ज़्यादा मिलेंगे तो पोट बहुत जादा कंस्ट्रक्ट हुए ठीक यह हो गया वेस्टरन का एक स्पेसिफिक फीचर अचा इसके पीछे कारण है कारण समझ लो ज़बाद जि देखो आप देखो कि छोटी-छोटी कुछ रिवर से अभी अगले चैप्टर में पढ़ो गया ठीक है जो वेस्टन गाट पो इने धुरी मांडवी वगरा जैसे जो है और नर्मदा और तापी है और एक आधी कुछ गुजरात से आती है तो सिर्फ इतनी ही रिवर इदर अप प्रवाद दिवाईड इंटो the following divisions अब क्या है कि जो पूरा western coast है नौ में तो गुजरात से लगा के के यहां से लगा अगर आप तो यहां से लगा के यहां तक तो उपर वाला जो डिविजन करई और फिर काठियाबाट और कोस्ट वो निगुजरात तो फिर और अगला है कॉनकन कोस्ट इन महरास्ट में कॉनकन कोस्ट है तो महरास्ट में अब आप यहां देखोगे तो इसके बाद में आप जिसे देखोगे करनाटक वाला जो रीजन है करनाटक गो अला जिस एन जो और आपकी बुक में दिया एक ग्वान कोस्ट ठीके तो ग्वान प्लेहन भी बें बी storm इसे करनाट प्लेहन भी कहां जाता है। North Box एको दो नम बता दी मैने ठीके, कौनकन Coast in महाराष्ट, काठियवारिया, फिर कच Coast in गुजराद, यह आपको ध्यान रहेगा, division है यह Western Coast का ठीके, Western Coast अडिया का यह स्थरा का division हो गया, वही पर आप देखेंगे क्या, वही पर देखेंगे, the rivers flowing through this coastal plain do not form a delta, सवाल why, समझो इस चीज को, इंट्रेसिंग देखो, जियोग्रफी को सिर्फ रटते जाओ गरें कि यहाँ डेल्टा नहीं है और यहाँ पर इस तरह से आप क्या देखते हैं, कॉंटिनेंटल शिल्फ जो है तो वो जादा नहीं है यह सारी चीज़ें तो वो बोरिंग लगेगा, रिजन समझो के ज्यादा मजा आएगा क्या रिजन है देखो, तो दी रिवर फ्लोइंग थ्रू दी कोस्टल प्लेंट डू नोट फॉर्म इन एक डेल्टा डेल्टा नहीं बनता है यहाँ पे, क्यों नहीं बनता है सर? देखो, वैस्टर बेण कोस्टल पेंट को अगर आप देखोगे, अब्जर्फ करोगे तो यहाँ पे क्या देखने हो बिलते हैं, आपको की इसकी जो स्ट्रिप है क्या पता है इतना तो सिग्गे ना कि river को delta बनाने के लिए plane area भी तो चाहिए जैसे सुंदरबन delta बन रहा है तो क्योंकि वहाँ पे plane area मिल रहा है उसे यहां पे क्या है पहाड है पूरे continuously कौन से पहाड है Western यह वेस्टन घाट जो भी पढ़के आये हम तो यह वेस्टन घाट है जो continuously तो वह वेस्टन घाट का दे रहे स्पेस में plane area नहीं दे रहे है यह बताया थे मैंने आपको पहले भी तो उस कारण से delta नहीं बनता है ध्यान रहेगा नहीं तो delta नहीं बनता है कहाँ पे western coastal plane पे the Malabar coast has gone certain has got certain distinguishing features ठीक है in the form of कयाल's backwaters यहां पे Malabar coast जो है Malabar coast का है तो यह रहा Malabar coast यह के पास जो है तो Malabar coast जो है तो इसमें आप क्या देखोगी कि एक दम coastal area पे जो है coastal area पे sedimentation के कारण कुछ समुद्र का पानी जो है वो अंदर आ गया है इसको अगर जूम करके दिखाओ मैं आपको तो ठीक है जूम करके ऐसा होगा कि मानलो यह main coastal area क्या है main coastal area कि आजबाजू क्या इस तरह से आप देखो कि तो सेंड बार्स वगेरा बन गई है अब पानी यहां से अंदर एंटर कर गया तो अब क्या है कि इधर में समुद्र है पूरा तो में समुद्र से वो क्या है एक boundary बन गई में समुद्र से बॉर्डर बन गई है लेक तो यह स्टेबल रहते है थोड़े से इसमें ज्यादा उतनी उतल पुतल नहीं होती है ठीक यह क्या जो है ना अब क्या है western coastal plains पे क्याल है बोलो हाँ अब इन क्या होता है इंट्रस्टिंग चीज़े है टूरिस अट्रेक्शन की प्लेसे होती है क्यों टूरिस अट्रेक्श ट्रेस ठीक है अब क्या होता और यह क्या जो है तो सिर्फ कोश्चन अरिया तक सिमीद में बता रहा हूं यह अंदर भी गये हैं ठीक है करला के जैसे आप देखोगे तो थोड़े से इंटीरियर पार्ट तक पहला हुआ है तो उस कारण से क्या है यह इनलेंड नेविगेश तो यह यहां पर क्या होती है बोटरेस होती है अन्वल बोटरेस होती है जहां में सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं यह धियान रखना इंपॉर्टेंट चीजे है यह अन्वल बोटरेस जो होती तो इस धी में कह सकते हैं कि एक फेस्ट की तरह होती ही कहला में ठीक है य आफ रसा ये नेरो है ये ब्राड ये इनका डिविजेंदेखो इटो जिसे क्या कोरो मंडल कोरो मंडल केंगे उपर नदर्शन सिरकर है तो इस तरह से इसका कोस्टरी इंडीजन ये हो ग!' अब क्या देखो तो अस those compared to студaining Western Coastal Plane, the Eastern Coastal Plane is broader, बड़ा है, and is an example of emergent coast, अब देखो, emergent क्या है, तो submerged का opposite हो गया, emerged, simple, submerged का opposite मतलब हो गया, emerged, तो यह emergent coast है, मतलब जो अभी बन रहा है, अब कैसे बन रहा है सर, तो वही कारणे इसका भी, देखो क्या है, कि यह इंडिया है, अब यहाँ जो reverse आप देखोगे, क्रिश्णा, मतलब जैसे महानदी देख लो, क्रिश्णा, गोदावरी, क्रिश्णा, कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, तो जितनी भी reverse है, वह सारी reverse अपना deposit जो है, कहां, किस ocean में, मतलब किस part इमागे डाल रही है, Bay of Bengal में, ठीक है, और eastern coastal plane कहा है, Bay of Bengal में, अब जब वह sediments डालेंगी ना अपना, तो sediments डालेंगी, तो क्या है, यहाँ पे आप एक emergent देखोगे coast को बनते हुए, इमर्ज होते हुए देखोगे आप, एक emergent coast इसलिए कहा गया है, यहाँ पे continental shelf जादा रहेगी, मतलब क्या है, मतलब जैसे यह, अगर आप देख रहे हो, तो इसके बाद में, अगर आप ऐसे थोड़ा से 3D imagine करना, ठीक है, drawing के साथ में, तो अब क्या है, कि यहाँ पे आप इस तरह से अंदर अंदर गया हुआ है, क्योंकि यह जो reverse आ रही थी, तो reverse अपना sediment डालते जा रही थी, तो एकदम deepest point आपको दूर मिलेगा, ठीक, deepest point दूर मिलेगा, आप पूरे यहाँ पे जाकर डूब होगे, और यही चीज आप western coastal plain पे देखोगे, तो वहाँ पे क्या है आप ports वगेरा बनाने के अगर बात करोगे, western coastal plain पे तो आपने बना दिये ports सीधा, आपके जहां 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 तक आ गया सीधा, ठीक है, लेकिन eastern coastal plain पे क्या आप continental shelf के कारण आपका जहां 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 तक नहीं आ पाएगा, ठीक है, तो ports harvest बनाने में यहां पे दिक्कत जाती eastern coastal plain पे, clear है, यह चीज थी, तो example of emergent coast, तो there are well developed deltas here, deltas भी है, ब्रॉड है तो वहां पे delta बनना तय है, deltas example कौन कौन से, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, यह सारे delta बनते है, emergent nature of eastern coastal plain, ठीक है, it has less number of ports and harbors, तो due to the emergent nature of coastal plain, ठीक है, यह जो coastal plain है, यह emergent है, ठी और continental shelf बनाते हैं, इस कारण से क्या है, कि यहां पर आपको क्या मिलेगा, it has less number of ports and harbors, harbors और ports की यहां पे, कमी है, ठीक, the continental shelf extends up to 500 km, यह वही बतायागा है, कि emergent है, इस sense में क्या, कि यह जो, जैसे यहां पर अगर, जमीन खतम हो रही है, तो यह continental shelf कहां तक extend होती है, 500 km तक 500 km तक extend होती है, into the sea, which makes it difficult for the development of good ports and harbors, as I told you now, ठीक है, अभी जैसा बताया है, मैंने, उसी तरह से कहानी है, उसकी पूरी, यह हमारी कहानी खतम होती है, पैसा हजम होता है, I hope आपको चीजे समझ में आई है, तो coastal plane भी complete हो गया, major physiographic division में 500 physiographic division complete हो गया है, अब क्या बचा है, आप last physiographic division, जो last topic बचा है, आपके chapter का, वो कौन सा है, तो वो है island group का, ठीक है, जिसे हम क्या करने वाले हैं, जिसे हम next video में discuss करने वाले है, fine, किसी प्रकार के doubt है, feel free to ask in comment section, magnet brains पे आपको इसी तरह से class 4th से class 12 तक, सभी subjects, chapters, topics, subtopics, सब कुछ systematic way में, arranged format में available है, ठीक है, जिस नेक्स वीडियो में, तिल देन, stay connected, keep learning, thank you, thank you very much